हमार office है, मटर ऐसा खाया जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये है Gold Testing की मशीन, यहाँ पे सारी ज्वेलरी।
Hello गुलीस, welcome to back friend zone channel. उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ मगर खुश नहीं हूँ यार। आज मेरे को जाना है ड्यूटी और मैं बता दूँ कितने दिन से ड्यूटी नहीं गई हूँ, 25 दिन, मात्र 6 दिन और फिर 1 मंथ हो जाएगा तो मेरे को जाना है ड्यूटी। और मन बिल्कुल नहीं है वहाँ दिन भर रहना है, क्योंकि मौसम भी इतना अच्छा है कि गरम गरम पकौड़े खाने लायक, रजाई ओढ़ के सोने लायक है। उस बीच में मैं जा रही हूँ ड्यूटी, तो सोच सकते हो कैसे मन लग रहा होगा यार, बिल्कुल भी मन नहीं है। तो चलते हैं फिर ड्यूटी फटाफट से।
तो मैं आ गई हूँ office में और office में आने के बाद रिमोट से खोल लेती हूँ दरवाज़ा, जो खुल जा सिम सिम की तरह खुल जाता है। अब उसके बाद में मेरे को अंधेरा दिखा तो मैं जला ली सारे लाइटों को और पंखा को। यहाँ पे कस्टमर लोग बैठते हैं, गोल्ड को लेना ले जाना करते हैं और उसके बाद मैं घुस जाती हूँ अंदर अपने office में और मुड़ के इधर का भी सारा लाइट को ऑन कर लेती हूँ। पंखा ऑन नहीं करती हूँ क्योंकि यहाँ चलता है एसी और यहाँ पे मैं बैठती हूँ, यहाँ पे एक और मैडम है, यहाँ भी मैडम बैठती, यहाँ भी मैडम बैठती है और यहाँ पे बैठते हैं सर। और सर का और भी ये सेक्शन है जो यहाँ पे काम करते हैं। इस तरीके से ये है office और इधर का भी लाइट ऑन कर लेती हूँ। इधर बैठ होती है वेइंग, फिर बिलिंग, इस तरीके से मतलब इसी कैबिन में ही, इसी office में सारा काम हो जाता है। टेस्टिंग, मार्किंग, वेइंग। और ये रोलर मशीन है, ये फ्रंट है, रिसेप्शन है, यहीं से कस्टमर से गोल्ड को लिया जाता है, दिया जाता है। और इधर पूरे बैगों को रखते हैं हम लोग, बैग हो गया या एक्स्ट्रा सामान, ये हो गया लॉकर, जो दोनों लॉकर फुल फुल रहता है। और यहाँ पे पूरा वेस्टेज सामान रहता है। और इसी जगह पे ना मार्केटिंग वाले सर लोग बैठते हैं क्योंकि उन लोग को सिस्टम की ज़रूरत नहीं है। इस बॉक्सों में ना गोल्ड को रखा जाता है सीरियल वाइज। और ये जो रूम है जो एक्स्ट्रा है अंदर की तरफ, यहीं पे हम लोग खाना खाते हैं, लंच करते हैं, बर्थडे मनाते हैं, पार्टी मनाते हैं, कुछ भी होता है तो इधर ही आते हैं। यहाँ तक कि फ़ोन में बात करने के लिए भी आ जाते हैं यार यहाँ पे। और ये रहा लैब। अब लैब में फर्नेस है, फिर बहुत सारी मशीन है, मेरे को लैब के बारे में उतना पता नहीं है, आप खुद ही देख लीजिए वीडियो में। और जो जो लैब के बारे में जानते हैं खुद तो अपने मन में नाम को पढ़ लेंगे यार, मेरे को नहीं पता। इस तरीके से ये होता है गोल्ड के office में, Gold Testing के office में हॉलमार्किंग सेंटर के नाम से जो रहता है ना, उस office में ऐसा वर्क होता है, ऐसा सामान रहता है, ऐसा मशीनें रहता है। और ये देखो, ये है एक्सआरएफ मशीन जो अभी ना ऑन हो रही है, वार्म अप होता है, कैलिब्रेट होता है, अलग-अलग होता है। इस तरीके से मैं टेस्टिंग का भी दिखाऊंगी आपको, आप बने रहेंगे मेरे वीडियो पे। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं ना तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे यार। अगर मेरे फ्रेंड है ना तो लाइक ज़रूर बनता है। अब देखो यहाँ पे मशीन ऑन करने के बाद में ना हम लोग कर लेते हैं टेस्ट। तो टेस्ट करने के लिए सबको डिवाइड कर लेती हूँ, कान का, गले का, उसके बाद में टेस्ट होता है। और ये रही बोर्ड हमारे सेंटर का। अब उसके बाद मैं आ जाती हूँ घर और आज हो रही है बारिश, तो मैं रेनकोट पहनी हूँ और रेनकोट पहनते हुए बना दिए मेरे वीडियो। यहाँ पे बात करते करते मैं रेनकोट भी पहनी हूँ मगर भीग भी गई हूँ, स्वेटर भी भीग गया यार। कैसे दिन मैं office गई हूँ, इतने दिन तक छुट्टी में थी। आज मौसम इतना अच्छा था, उस दिन मैं office गई थी। यहाँ पे मेरे को मम्मी बुला लेती है जल्दी या coffee ठंडा हो रहा है करके, लेकिन रेनकोट को निकाली नहीं थी, वापस फिर भेज दी मम्मी चल जा पहले निकाल ले, सर्दी लग जाएगा करके। और फिर मैं निकाल लेती हूँ। दो स्वेटर पहनी थी, एक टी शर्ट पहनी थी और रेनकोट पहनी थी, तब जाके मैं घर पहुँची हूँ यार। बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है ना रास्ते में, इसलिए। उसके बाद मेरे घर आने के बाद अंदर में आ जाती हूँ।
दादू बत्तू है नाव नाव किया है क्या? पानी गिर रहा है बब्बू, चल। और तू बत्तू खा रहा है कि नहीं? चल हेलो कर दे, हेलो करो। ओए माँ, ये ऐसी खेलता है मेरे office से आने के बाद में ना, ये ऐसी खेलता है, पगलू हो जाता है, पगलू पगलू हो जाता है, पगलू। ये देखो, हाँ हाँ क्या कर रहे हैं ये भाभी, क्या कर रहे हैं? और मम्मी आएगी चिल्लाएगी ना, बिस्तर को पूरा कैसे कर रहे हैं।
आ चुकी हूँ office से और हल्की हल्की भीग गई थी, तो बारिश भी हो रही ना। जाते टाइम भी मैं रेनकोट पहन के गई, आते टाइम भी रेनकोट पहन के आई। और ठंडी भी बहुत था, मम्मी चिल्ला रही थी, मैं कंटोप पहन के नहीं आई ना, हेलमेट पहनी हूँ तो कंटोप नहीं पहनती करके नहीं पहनी, मम्मी चिल्ला रही थी। और मेरे को मिल गया गरम गरम coffee. किस किस को coffee अच्छी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। और मम्मी मेरे लिए चना दाल का ना, चना दाल को भिगा के चटपटा बनाई थी दलिया, मेरे को बहुत अच्छा लगता है, जैसे अपन चूड़ा उड़ा में डाल के बनाते हैं ना वैसी वाला। तो ये तो नमकीन है, चटपटा सा है, अच्छा लगा है। इसको खा लेती हूँ थोड़ा सा, ख़त्म होते आ गया यार मेरे को। इसको कैसे बनाते हैं, चना दाल को भिगा लिए थे नमक डाल के और उसको तेल में तल दिया है, मिर्ची और नमक डाल के, और उसको रख दिया है। क्या है ना, मैं बाहर का खाती नहीं हूँ ज़्यादा ना, बहुत कुछ करना पड़ता है घर वालों को यार मेरे लिए। तो इस तरीके से मैं अपनी थकान मिटा लेती हूँ। और आप कैसे मिटाते हैं अपनी थकान? तो और मैं आती हूँ तो मेरे यहाँ डॉग लोग कैसे करते हैं उसको आप मेरे वीडियो में देख लेंगे। वो तो कुछ नहीं है, जब कुछ खाने का लाए रहोगे ना तो और एकदम मतलब आऊँ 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 करते हैं। और मेरे यहाँ आज जैसे हम office में छोटी वाली बिल्ली थी ना, वैसी बिल्ली मेरे यहाँ है, बड़ी साइज़ की। कभी व्लॉग में आपको दिख भी जाएगा और रहेंगे ना पास में तो मैं दिखाऊंगी। वैसे अब थोड़े देर में थोड़ा लेटूंगी यार, इधर का ना गर्दन पता नहीं कैसे दर्द दे रहा है तो उसके बाद में खाना खाएंगे, खाना खा के फिर सो जाएंगे, क्योंकि मौसम ही वैसी है, मस्त सोने लायक रजाई ओढ़ के। coffee पीने के बाद में मेरा आ गया है फेवरेट डिश। और उधर देखो ये डॉग भी खा रहा है और इधर एक बैठा हुआ है। और ये है मटर जिसको हम लोग तेल में तल के खाते हैं और कैसे खाते हैं उसको भी बताऊंगी। और इधर एक तरफ थाली में मम्मी रख दी छिलका को। और देखो मम्मी कैसे ये इधर ना अगला बॉबी तैयार है। हम लोग सब लोग मिलके ऐसे ही खाते हैं मटर को, कितनों भी खाओगे मन नहीं भरता इसमें। और वो भी देखो कैसे खा रहा है निकाल निकाल के। ये देखो छिलका को छोड़ देते हैं ना, दाना दाना खाते हैं। कैसे खाते हैं इसको बता रही हूँ, मम्मी खा रही है उसको मैं दिखा रही हूँ। देखो ये ऐसे उठाते हैं कोई सा भी, और छिलका सहित वाला मैं बता रही हूँ, ये ऐसे खींच के खाते हैं, मस्त लगता है यार, एकदम अच्छा लगता है, मेरा तो फेवरेट है ये। तो मैं भी खा के दिखाती हूँ आपको ना। देखो ये ना इतना सारा खा लिया और हम लोग इतना सारा खा लिए और भरा वाला थाली खत्म हो गया, और ये इतना सारा खाया है, मतलब सब मिलके इसको खाते हैं ऐसी, सबका फेवरेट है ये। ये पकड़ी मैं मटर को, अब इसको ऐसे, इसमें कुछ नहीं डालते, सिर्फ नमक और तेल, और उसके बाद कुछ नहीं डालते, और उसको मस्त तल देते हैं। अब इस बीच में लोगों का क्वेश्चन रहता है, अगर इस बीच में इल्ली आ गई तो क्या हुआ, खा जाते हैं उसको हम लोग, क्यों? क्योंकि फेवरेट रहता है। जैसे इसको ना लेके लाते हैं तो आ, कीड़ा वाला अलग ही दिखता है ना, होल वाला सड़ा वाला, तो उसमें हम लोग छटाई कर लेते हैं, उसके बाद में तलते हैं, तब भी मिल जाता है तो खा लेते हैं, गटक लेते हैं। प्रोटीन है यार, मौसमी प्रोटीन बनता है ऐसा तो। तो कभी आपको भी लगता है ना, तलिए और खाइए और उसके बाद में स्वाद मेरे को ज़रूर बताइए। तो कैसे लगा मेरा वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।